आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ, महा भारत के आज इपर्व के तेर्वें अध्याय में कथा सुनाते हुए, मार्शी वैसंपायंगी कहते हैं, हे राजन जन्मिजेजी, पांडो पुत्र भीन ठके तो थे ही, बिश के मद से भी अचेत हो रहे थे, उनके अंग अंग में बिश का प्रभाव फैल गया था, अता वहा ठंडी हवा पातर, वय एसे सोय की, जड़ के समान निश्चेश्क परतीत होने लगे, तब दुर्जोदर ने स्वयं बीरवर, धीन सेन को लताओं के पासने कश करवादा, वय मुर्दे के समान हो रहे थे, एसी अवस्था में दुर्जोदर ने उन्हें दंगा के हूंचे तक से जल में धकेल दिया, मारसी बैसंपान जी कहते हैं, हे राजन जन में जैजी, उदा समस्थ कवरों और पांडों, किल्णा और बिहार समाब तकर के, बीन सेन के बिनाई, हस्टिनापुर की उर्चल पड़े, रथ हाथी गोले जथा अनेक प्रकार की सवारियों के द्वारा वह वहां से चले, बीन सेन को वहां ना देखकर वह आपस में कह रहे थे कि बीन सेन तो हम लोगों से आगे ही चले गए हैं, पापी दुर्जोधन ने भीन सेन को वहां ना देखकर अतेंद परसंद न हो, भाईयों के साथ नगर में प्रवेश किया, राजा उदेशिर धर्मात्मा थे उनके पवित्रे दे में, दुर्जोधन के पाप पून विचार का भान तक ना हुआ, वह अपने ही अन्मान से दूसरों को भी साधू ही देखते और समझते थे, भाईयों पर असी ने रखने वाले कुंती नंदा निदेशिर माता के पास पहुंच कर, और उन्हें पर नाम करके बूले, हे माता स्री, भीन सेन यहां आया है क्या, हे माता वो कहां गया होगा, हे सुबह मैं उसे यहां भी नहीं देख रहा हूँ, वहां हम लोगों ने भीन सेन के लिए, उद्धान और बनका कोना कोना चान डाला, फिर भी जब हमें बीरवर भीन सेन दिखाई नहीं दिये, तब हमने यही समझा की हो, हम लोगों से पहले चले आये होंगे, हे महाभागे, हम उसके लिए अत्यंद ब्याकुल हिर्दय से यहां आये हैं, यहां आका वो कहीं चला गया है, अथवा तुमने उसे कहीं भेजा है, यह स्वस्तनी महाभावू भीन सेन का पता बताओ, यह सोभने बीर भीन सेन के विशय में मेरा हिर्दय संकित हो गया है, बुद्धिमान धरम राज इंदिस्टिर के इस्तरकार पूछने पर कुंती दे ली, हाई हाई करके व्यवरा उठी और इदिस्टिर से बोली, यह वस मैंने भीन सेन को नहीं देखा है, वो मेरे पास आया ही नहीं, तुम अपने छोटे भाजियों के साथ सीगर उसे दोनने का परियत न करो, कुंती का हिर्द में पुत्र की चिंता से बिथित हो रहा था, उसने अपने जेशपुत्र इदिस्टिर से उपियुक बात कहकर मिजूर जी को बुलवाया, और उनसे इस प्रकार कहा, हे भगवन धीन सेन कहीं दिखाई नहीं देता, वहां से कहां चला गया, उद्दान से सब लोग लोट आये, पुरंद धीन सेन, अभी कर लोट कर मेरे पास नहीं आया, वो सदा दुर्योधन की आँखों में कटक्ता रहता है, दुर्योधन कुरूर दुर्वुदी छुद्र, राज कालोवी कता नेलज्ज है, अता संभो है, वो कुरोध में बीर भीन सेन को, धोका देकर मार भीला ले, इसी चिंता से मेरा चित ब्याकुल हो उठा है, और रिद गर्ड सा हो रहा है, विदुर जी बोले हे कल्यारी, एसी बात मुझ से ना निकालो, अपने सेश पुत्रों की रच्छा करो, यदि दुर्योधन को उलाहना देकर इस विशे में पूश्टाच की जाएगी, तो दुश्टात्मा तुमारे सेश पुत्रों पर भी परहार कर सक करता है, महामुनी ब्याजी के कतना अमसार तुमारे सभी पुत्र देर्गजी भी हैं, अता तुमारा पुत्र भी इंसेन, कहीं भी क्योना गया हो, अवस्र लोटेगा, और तुम्हें आनंद परदान करेगा, मासी बैसंपाएं जी कहते हैं, हे राजन जन नीजे जी, गिद इद्वान विदूरेशा कैकर, अपने घर चले गए, इदार कुंती चिंता मगन होकर, अपने चारों फुत्रों के साथ चुपचाप गर में बैठी रही, भी इंसेन बिहुसी की अवस्था में जल के बीतर, ढूब कर देरे देरे नीचे जा पहुंचे, वहां नागों ने अपनी बहंकर, विश्वाली बडी-बडी दारों से भीन सेन को खुब दसा, उनके द्वारा दसे जाने से कालपूर विश्थ का प्रभाव नश्च हो गया, सर्पों के जंगम विश्थ ने खाये हुए अस्थावर विश्थ को हर लिया, तक पस्चाप कुंती नंदन जाग और अपने सारे बंदनों को तोड़ कर महावाहू भीन सेन सेगरी अपनी माता के पास आ गए, तदंतर सत्रू डवन भीन सेन ने माता और बड़े भाई को पराम करके छोटे, भाईयों का इसने पूर्वक सिर्शूंगा, माता तथा उन्नर स्रेट भाईयों ने भी उन्हें हिर्दे से लगाया, तथा एक दूसरे के प्रत, इसने आधिक के कारण सबने भीन सेन के आगमन से अपने सववाग की सराहुना करते हुए, अहो भाग, अहो भाग, एसा कहा। साथपष्चात महानबल और प्राकरम से संपन भीन सेन ने दुर्जूरहन की वे सारी कुछे चाएं अपने भाईयों को बताई, तवराजाई दुछी ने भीन सेन से ये अर्थ युक्त बात कही, ये भाईया भीन, तुम अभी सर्वता, चुप हो जाओ, तुमारे साथ यो कुछ हुआ, उसे कहीं किसी परकार भी ना कहना, यो कहकर महावाहू धरमराज दिर्खिर अपने सब भाईयों के साथ उस समय से अती साधान रहने लगे, उदा राजा धितराज में उन कुमारों को खेल कूद में लगे रहने से, अतेंत उड़न्ड होते देख, उन्हें अच्छा देने के लिए, गौतम गोत्री किलपाचार की खोज करा कर, तदा उन्हें कुरू बना कर, उन्हें सबी कुमारों को उन्हें सौप दिया, साधर परणां जै सिरी किल्ड़